जय हिंद to all my respected aspirants on behalf of Goyala Classes मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं, हम जो मासिक पत्रिका है सुजस, उसको डिस्कस कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि उससे संबंधित जो भी प्रश्न बन सकते हैं वो आपके साथ हम डिस्कस करें। तो आज शुरू करते हैं पेज नंबर 51 से। तो यहाँ पर आपको दिखेगा सबसे पहले 108 आपातकालीन सेवा, जो जननी एक्सप्रेस सेवा है, और इसके बारे में बताया गया है कुछ जो महत्वपूर्ण सेवाएं होती हैं, अति आवश्यक सेवाएं जो होती हैं उसको घोषित किया गया है। तो देखिए एग्जाम वाइज सबसे पहले तो आपने ये याद रखना है जो 108 है वो किससे संबंधित है, वो है आपके आपातकालीन से, और जो 104 है वो किससे संबंधित है, जननी एक्सप्रेस सेवा से। ये कोड आपने याद रखने हैं। और आगे हम देखेंगे आगे इसमें क्या हमें मिलता है। तो आगे एग्जाम वाइज हम देखेंगे कि हमें ये पता चलता है कि जो राज्य सरकार है उसके पास ये शक्ति है कि वो जो ये नंबर आपको दिख रहा है 104, 108, कल वो कोई और नंबर भी ले सकती है, तो उस नंबर को वो एक कोड बना सकती है और उससे संबंधित जो सेवाएं हैं उसे जोड़ सकती है। तो प्रश्न है इसमें जो राज्य सरकारें हैं क्या ये किसी नियम के तहत करती हैं? तो बिल्कुल ये नियम है आपका, आपने याद रखना है। यहाँ पर आप देखेंगे ये है राजस्थान आवश्यक सेवा अनुरक्षण अधिनियम 1970 का, यानी कि कौन सा अधिनियम है, 1970 का अधिनियम है। और इस अधिनियम की जो आपकी धारा 22 है, ये माफ़ कीजिएगा, जो इसकी नियम संख्या 22 है उसकी जो धारा 3 है उसके तहत जो हमारी राज्य सरकार होती है वो इस तरह से जो हमारी सेवाएं होती हैं, जो आपातकालीन सेवाएं हैं उससे संबंधित जो नंबर होता है उसको परिभाषित कर देती है। तो ये जो नियम है ये आपने याद रखना है, राइट। तो यहाँ से हमें ये डेटा मिलता है। आगे हम देखते हैं जो राजस्थानवासी हैं, जो घरेलू विद्युत उपभोक्ता हैं, उनके लिए खुशखबरी है कि जो बिजली का बिल आता है जो यूनिट पे आधारित होता है, तो वो जो राज्य सरकार है राजस्थान की उसने उसमें छूट दी है। आइए देखते हैं वो छूट क्या है। तो यहाँ पर हमारा जो नेक्स्ट है वो है मुख्यमंत्री निःशुल्क बिजली योजना घरेलू अनुदान का बड़ा दायरा, यानी कि पहले भी छूट दी जा रही थी, आप देखते हैं अब क्या छूट है। तो यहाँ पर क्या है, सबसे पहले आप देखेंगे कि समूह में विभाजित किया है ऐसे परिवार जो प्रति माह 100 यूनिट का इस्तेमाल करते हैं और कुछ ऐसे परिवार जिनका जो प्रति माह होता है वो 200 यूनिट के आसपास वो इस्तेमाल करते हैं। तो जो 100 यूनिट का इस्तेमाल करते थे उनको पहले 100 यूनिट मुफ्त मिलता था पहले, अब वो जो 100 यूनिट के बाद भी जो जितनी भी यूनिट इस्तेमाल करेंगे 100 यूनिट वाले, जैसे कि मानते हैं कि उन्होंने 150 यूनिट इस्तेमाल कर लिया है, 50 अतिरिक्त कर लिया है, तो इस तरह से जो 50 अतिरिक्त किया है उसमें भी छूट मिलेगी। और ये छूट का अधिकतम क्या है, 100 तक, यानी कि आपने पहले 100 इस्तेमाल किया, फिर बाद का जो 100 इस्तेमाल किया उसमें आपको छूट मिलेगी। हाँ, फिर उसके बाद जब आप इस्तेमाल करेंगे यानी कि 200 के बाद, तब आप पे जो भी चार्ज होगा वो लिया जाएगा। और वहीं पर 200 यूनिट प्रति माह वालों का भी क्या है कि जैसे 200 के बाद वो जितना भी इस्तेमाल करेंगे तो उसके बाद का 100 यूनिट तो उनको फ्री मिलेगा, ठीक है।
और 200 यूनिट तक क्या होगा, उनका जो स्थायी शुल्क होता है, जो फ्यूल चार्ज होता है, यानी कि जैसा कि आप जानते ही होंगे, जब आप बिजली का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करते हैं, जैसे मानते हैं आप कभी तीन महीने के लिए घर से बाहर चले गए हैं, तब भी आप देखते होंगे कि आपकी बिजली का बिल आता ही है, क्योंकि उसमें कुछ एक मिनिमम अमाउंट होता है, कुछ उसमें चार्जेस होते हैं तो वो लिए जाते हैं। परंतु जो 200 यूनिट इस्तेमाल करेंगे, 200 यूनिट प्रतिमाह वाले जो घर हैं, तो वहाँ पर हम देखेंगे कि तो 200 यूनिट तक उनसे जो ये जितने भी सर चार्जेस होते हैं और अन्य जो शुल्क होते हैं वो भी नहीं लिए जाएंगे। और ये योजना का लाभ जो राजस्थान के निवासी हैं उनको कब से मिलने वाला है, जून माह 2023 के जून माह से मिलने वाला है, ठीक है। ये बात आपने याद रखनी है। चलिए आगे देखते हैं। अब हम देखेंगे रिफाइनरी में 31 दिसंबर 2024 से पहले शुरू होगा कमर्शियल प्रोडक्शन, ठीक है। अब रिफाइनरी आप जानते होंगे जिससे काफ़ी उत्पादन होगा, राजस्थान में ये स्थापित किया गया है और उसके द्वारा राजस्थान की जो आर्थिक जो अवस्था है वो बढ़ेगी, ठीक है। अब देखते हैं ये क्या है। सबसे पहले एग्जाम वाइज हम समझेंगे, इसकी जो स्थिति है वो हमें समझनी पड़ेगी। तो ये कहाँ पर है, इसकी जो लोकेशन है वो है आपकी जो आपका बाड़मेर है, ये आपको दिखता है बाड़मेर के पचपदरा में स्थित है ये। और ये क्या है, HPCL Rajasthan refinery limited की परियोजना है। कहाँ पर स्थित है, बाड़मेर, बाड़मेर के पचपदरा में स्थित है, ठीक है। तो ये बात आपने याद रखनी है। और इसमें खास बात ये बात याद रखनी है कि ये HPCL का है, ठीक है, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, ये बात आपने याद रखनी है। आगे कोई इतना इंपॉर्टेंट हमें डेटा मिलता नहीं है, बस इतना याद रखना है ये जो इसकी स्थिति है वो जो पचपदरा है वहाँ पर ये स्थित है, राइट। अब हम आगे देखेंगे कि खा ये खेल प्रति प्रतियोगिता में जो जो प्रतियोगिताओं में जो पदक विजेता हैं राज्य कर्मियों को मिलेगा स्पेशल इंक्रीमेंट। तो इसमें इतना एग्जाम वाइज उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, ये जो है आपका ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर हम पेज नंबर 52 को देखें बावनवा, तो यहाँ पर सबसे पहला है राज्य में पांच संभागों में खोले जाएंगे आर्केट केंद्र। अब देखिए आर्केट केंद्र की जो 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 इसका फुल फॉर्म है वो आपको पहले याद रखना है। तो यहाँ पर हम देखेंगे इसका जो फुल फॉर्म है वो है आपका Rajiv Gandhi centre for advance technology, Rajiv Gandhi centre for advance technology, ये बात आपने याद रखनी है, इसका फुल फॉर्म याद रखना है। और जो पांच जो स्थल हैं जहां पर ये खोले जाएंगे राजस्थान के, वो हैं आपके अजमेर, कोटा, भरतपुर, बीकानेर और उदयपुर। उदयपुर में खोले जाएंगे। एग्जाम वाइज आपको ये जो आर्केट केंद्र खोले जा रहे हैं राजस्थान में पांच, ये आपने अच्छी तरह याद रखना है, ठीक है। और इसके लिए जो गहलोत जी ने, जो मुख्यमंत्री साहब हैं, उन्होंने इसके लिए जो मंजूरी दी है, जो वित्तीय प्रावधान की मंजूरी है वो कितनी है, पच्चीस दशमलव नौ जीरो करोड़ रुपए, ठीक है। ये बात आपने याद रखनी है। और ये इसके सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, अगर आप इसे आखिरी लाइन देखते हैं, मुख्यमंत्री द्वारा वर्ष 2023-24 के बजट में इस संबंध में घोषणा की गई थी, ठीक है, यानी कि राज्य सरकार ने जो वादा किया था उसको निभा रही है, ठीक है, ये बात आपने ध्यान रखनी है। आगे हमारे एग्जाम वाइज इसमें और कोई डेटा नहीं मिलता है। आगे हम देखेंगे मुख्यमंत्री ने बढ़ाई होमगार्ड से अनुबंध नवी नवीनीकरण की समयावधि, यानी कि होमगार्ड जो होते हैं हमारे, जो मुख्यतः जो पुलिस की सहायता करते हैं, तो उसके लिए भी काफ़ी विशेष प्रावधान दिए गए हैं। सबसे पहले हम देखेंगे क्या था कि जो होमगार्डों का जो एक कॉन्ट्रैक्ट होता है ना, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब होती है जिसे आप संविदा कहते हैं, उसका नवीनीकरण किया गया है। यानी कि नवीनीकरण क्या है, जो कॉन्ट्रैक्चुअल होता है वो पाँच वर्ष होता था, अब कितना हो गया, पंद्रह वर्ष। तो पाँच वर्ष से कितना हो गया, पंद्रह वर्ष। और जो इनका मानदेय है उसको भी पंद्रह प्रतिशत की उसमें वृद्धि कर दी गई है, ठीक है। तो जो कॉन्ट्रैक्ट है वो कितना है, पाँच वर्ष से पंद्रह वर्ष कर दिया गया है, और जो मानदेय है उसमें पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि कर दी गई है, ठीक है। और इसमें यह भी कहा है कि जो आपके व्यक्ति हैं जो अट्ठावन वर्ष की आयु के हो जाते हैं या उससे ज़्यादा के हो जाते हैं और वो सेवा से पृथक हो जाते हैं, पृथक मतलब रिटायरमेंट ले लेते हैं, तो उनको क्या है कि दो लाख, अधिकतम कितना, दो लाख की मदद की जाएगी, जिससे कि वो अपना एक लघु व्यवसाय उत्पन्न कर सकें, ठीक है। तो ये एक हमारी राज्य सरकार की प्रशंसनीय एक सोच है, राइट। तो ये बात आपने याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे जो गोडवाड़ देसुरी है जो पाली में है, वहाँ पर लेपर्ड कंजर्वेशन रिजर्व विकसित किया जा रहा है, ठीक है। क्या किया जा रहा है, लेपर्ड कंजर्वेशन रिजर्व, ठीक है। और यहाँ पर आप देखोगे कि यहाँ पर दो आपको योजनाएं मिलेंगी। एक तो जैसे कि मैंने आपको बताया था पाली के गोड़वाड़ देसुरी में लेपर्ड कंजर्वेटिव रिजर्व बनाया जाएगा, ठीक है, ये आप देख पा रहे होंगे, लेपर्ड कंजर्वेटिव रिजर्व विकसित करने तथा एक और है इसमें कि सिरोही के संरक्षित वन क्षेत्र वाड़ाखेड़ा में विभिन्न विकास कार्यों के प्रस्ताव को मंजूरी दी है, ठीक है। तो पहला आपका ये है आ, आ, इसके लिए पाली के लिए, और दूसरा है आपका सिरोही के लिए, ठीक है। पाली में तो आपका जो लेपर्ड कंजर्वेटिव कंजर्वेशन रिजर्व जो खोला जाएगा, और सिरोही में जो विभिन्न कार्य के जो जो प्रस्ताव हैं उसको मंजूरी दी गई है। और ये सिरोही कहाँ है, वाड़ाखेड़ा में, ठीक है। और जो इसमें जो इन कार्यों के लिए जो वित्तीय स्वीकृति दी गई है वो है लगभग पाँच दशमलव एक पाँच करोड़ की, ठीक है। ये बात आपने ध्यान देना है। और यहाँ पर भी ये है कि इसमें आप देखेंगे उल्लेखनीय है कि मुख्यमंत्री द्वारा बजट वर्ष 2023-24 में इन कार्यों की घोषणा की गई थी, ठीक है। तो ज़्यादातर जो भी बजट में घोषणाएं की गई थी तो माननीय मुख्यमंत्री द्वारा वो सारी घोषणाएं पूरी की जा रही है। आगे देखते हैं, प्रदेश में वन क्षेत्रों में रोमांचकारी गतिविधियां होंगी शुरू, तो ये एग्जाम वाइज हमारा उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे देखते हैं क्या है। यह है कि मुख्यमंत्री ने जालोर और पाली में चक्रवात से प्रभावित क्षेत्रों में किया हवाई सर्वेक्षण। तो यहाँ से जो ज़्यादातर प्रश्न पूछा जाता है, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कोई भी चक्रवात आता है तो चक्रवात का एक नाम निश्चित किया जाता है, ठीक है, तो वो नाम आपसे ज़रूर पूछे जाते हैं। तो ये चक्रवात का नाम बस आपने यहाँ से याद रखना है, वो है बिपरजॉय। तो ये चक्रवात का नाम क्या है, बिपरजॉय। बाकी हमारे एग्जाम वाइज कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, राइट। आगे हम देखेंगे कि यहाँ पर जो ये वाला है, कोटा में राष्ट्रीय विज्ञान केंद्र एवं डिजिटल प्लेनेटोरियम बनेगा, ठीक है। यानी कि यहाँ से क्या है, इसको एक मैं आपको बताता हूँ कि जो तकनीक होती है, जैसे कोई भी विज्ञान होता है, जब आपको किताबों से पढ़ाया जाता है तो शायद उतना समझ में नहीं आता, परंतु वही आपको थ्री डी में दिखाया जाए तो आदमी ज़्यादा समझता है, जो विद्यार्थी होते हैं ज़्यादा समझते हैं। तो कोटा में कुछ इस तरह का ही एक, एक पहल की जा रही है राज्य सरकार के द्वारा। तो सबसे पहले तो ये देखेंगे, कोटा के राजीव गांधी नगर में राष्ट्रीय विज्ञान केंद्र एवं डिजिटल प्लेनेटोरियम की स्थापना की जाएगी। तो यहाँ से हमें इसकी जो स्थिति है, जो इसकी, जो इसकी, जो इसकी लोकेशन है वो हमें पता चलती है, ठीक है। और यहाँ से जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि इसमें एक, एक तरह का स्टेट, ये जैसे, जैसे पीवीआर होता है ना, उस तरह का पीवीआर होगा जहाँ पर आपको थ्री डी में जो विज्ञान होता है, जो तकनीक होती है वो समझाई जाएगी। और इसमें एक समय पे जो क्षमता होगी वो 80 से 85 दर्शक एक साथ देख पाएंगे, ठीक है, इस प्लेनेटोरियम में, राइट। तो इसके माध्यम से क्या होगा कि कहीं ना कहीं जो विद्यार्थी हैं वो ज़्यादा, अ, समझ पाएंगे तकनीक को, ठीक है। और इसमें आधार क्या होगा, इसमें थ्री डी शो होंगे, राइट। तो इससे क्या होगा, जो वहाँ के विद्यार्थी हैं वो कहीं ना कहीं, अ, ज़्यादा समझ पाएंगे तकनीक को, और जहाँ तकनीक को समझ पा-, पाएंगे तो आप जानते ही हैं तकनीक ही आधार रही है एक समाज को सभ्य समाज बनाने में, राइट। तो यहाँ से ही मैं एंड करने जा रहा हूँ, बाकी का जो भी डेटा है वो हम अगले लेक्चर पर देखेंगे। तो मुझे उम्मीद है लेक्चर पसंद आया होगा। जय हिंद।